हेलो बच्चों, कैसे हो? एडुसेट के नेक्स्ट टेलीकास्ट में आप सबका सब बहुत बहुत स्वागत है। मैं Kushagar Sharma, government model Sanskriti senior secondary school Barara से पीजीटी Chemistry आज आपके सामने पेश करता हूँ चैप्टर नंबर फोर इलेवेंथ का Chemical Bonding और उसका एक बहुत ही important topic valence bond theory. इससे पहले हमने वेस्पर थ्योरी जो थ्योरी थी हमने वो पिछले लेक्चर में कवर अप की थी और उसके जो कुछ पॉइंट्स थे वो आज हम इस लेक्चर की स्टार्टिंग में भी हम उनको कवर अप करेंगे। तो आप सभी I hope सभी बड़े ध्यान से ये लेक्चर सुने और जब ये लेक्चर खत्म हो तो सभी कुछ ना कुछ इस लेक्चर से जरूर सीख कर जाएँ। जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था वेस्पर थ्योरी में हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन पेयर और लोन पेयर्स के बारे में रीड आउट किया था। जैसे अगर इलेक्ट्रॉन पेयर्स में थोड़ा रिवाइज रिवाइज करा देता हूं एक बार, फर्स्ट फाइव मिनट्स में पूरा रिवीजन कराऊंगा वेस्पर थ्योरी का और उसके बाद हम valence bond theory को स्टार्टअप करेंगे। तो आप अपनी कॉपी पेन लेकर आराम से बैठिए और जो भी हमारे पास, जो भी हम लोग इसको स्टार्ट कर रहे हैं, जो भी लिख रहे हैं, जो भी यहाँ पर आ रहा है, आप उसको अपनी कॉपी पे नोट करने की कोशिश कीजिए। ठीक है, I hope आप जब ये लेक्चर खत्म करें तो आपको वेस्पर थ्योरी और valence bond theory दोनों ही बिल्कुल क्लियर हो जाए, because these are very very important topics from the chapter chemical bonding. अगर इलेक्ट्रॉन पेयर्स हमारे पास दो होते हैं तो उस केस में जो हमारे पास शेप आती है वो शेप आती है linear bond angle 180 degree. इसका एग्जाम्पल हमारे पास है बेरिलियम फ्लोराइड या CO2 carbon dioxide. अगर बॉन्ड इलेक्ट्रॉन पेयर तीन होते हैं, उसका फर्स्ट केस है अगर बॉन्ड पेयर तीन है और लोन पेयर जीरो, तो इस केस में जो शेप आती है that shape is trigonal planar shape. इस केस में 120 डिग्री का एंगल बनता है और ये शेप एग्जिस्ट करती है B F three A L C L three जैसे कंपाउंड्स के अंदर। अगर बॉन्ड पेयर दो है, लोन पेयर एक है, तो कंपाउंड की जो शेप होती है वो बेंट शेप होती है मॉलिक्यूल की, जैसे S N C L two का हम एग्जांपल पढ़ते हैं। इसी तरह अगर इलेक्ट्रॉन पेयर फोर हो तो फोर के केस में जो बॉन्ड पेयर्स हैं अगर वो फोर हैं और लोन पेयर जीरो हैं तो इस केस में जो शेप होती है वो होती है टेट्राहेड्रल शेप। और शेप का जो नेम है वो है सिमेट्रिकल शेप होती है, टेट्राहेड्रल इसकी शेप होती है। और इसके एग्जांपल्स हैं जैसे C H four, C C L four, N H four positive, S I F four etcetera. अगर बॉन्ड पेयर तीन होते हैं, लोन पेयर एक होता है, तो जो शेप होती है वो ट्राइगोनल पिरामिडल होती है। अगर बॉन्ड पेयर दो हो, लोन पेयर दो हो, तो शेप बेंट होती है, 104 डिग्री 5 मिनट्स का एग्जांपल है। अगर इलेक्ट्रॉन पेयर्स फाइव हो तो बॉन्ड पेयर्स उसमें फाइव हैं, तो जो शेप होती है ये भी एक सिमेट्रिकल शेप होती है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल इसका नाम है। इसके अंदर दो एक्सियल बॉन्ड्स और तीन इक्वेटोरियल बॉन्ड्स हमारे पास एग्जिस्ट करते हैं। यहाँ तक हमने पिछले लेक्चर में पूरा कवर अप किया था। इसके बाद हमारे पास इसका सेकंड केस है, जब बॉन्ड पेयर चार हो और लोन पेयर एक हो। अगर बॉन्ड पेयर चार है, लोन पेयर एक है, तो इस केस में जो शेप होगी वो सीसॉ शेप बोलते हैं हम लोग। एक्चुअल में क्या होता है, एक जो लोन पेयर है वो lone pair axial position, equatorial position पे एग्जिस्ट करता है और एक्सियल पोजीशन के दो बॉन्ड पेयर्स और दो इक्वेटोरियल पोजीशन के बॉन्ड पेयर्स एज सच रहते हैं। एक लोन पेयर जो होगा वो इक्वेटोरियल पोजीशन के ऊपर एग्जिस्ट करेगा, तो इसको के शेप बोलते हैं या सीसॉ शेप बोलते हैं। अगर बॉन्ड पेयर तीन हो और लोन पेयर दो हो तो इस केस में जो शेप होती है, दोनों जो लोन पेयर हैं वो इक्वेटोरियल पोजीशन पे आ जाते हैं और इक्वेटोरियल पोजीशन पे वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, जिससे रिपेल, रिपल्शन के कारण उसकी जो शेप है वो टी शेप हो जाती है या बेंट टी शेप हम उसको बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे सी एल एफ थ्री जैसा एग्जाम्पल बनाया हुआ है, बिल्कुल सेम आपको इसी तरह से याद रखना है। अगर बॉन्ड पेयर दो हैं, लोन पेयर तीन है, तो इस केस के अंदर हमारे पास जो शेप होती है that shape is linear shape. देखो आपको ये कैसे बनाना है, आपको जो भी कोई मॉलिक्यूल बनाना है, आपने उस मॉलिक्यूल के अंदर जो भी एग्जाम, जो भी हमारे पास सेंट्रल एटम है, आप उस सेंट्रल एटम को बनाइए। उस सेंट्रल एटम के जितने भी लोन इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं आप उनको आसपास ड्रॉ कीजिए। जैसे जीनोन हमारे पास ग्रुप 18 से है तो उसके अंदर 8 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो आप 8 इलेक्ट्रॉन्स ड्रॉ कीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8। आप जैसे फ्लोरीन बना रहे हो तो फ्लोरीन हमारे पास इसके साथ कंबाइन कर रहा है, तो फ्लोरीन के पास दो इलेक्ट्रॉन थे, दो इलेक्ट्रॉन इन, इसने शेयर किए, एक जीनोन के एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया, एक जीनोन का इधर इलेक्ट्रॉन शेयर किया, और छह इलेक्ट्रॉन जो है जीनोन के वो अलोन रह गए। और जब छह इलेक्ट्रॉन्स खाली रह गए, यानी कि जिन्होंने बॉन्ड नहीं बनाया, छह electrons is equal to three lone pairs, because दो इलेक्ट्रॉन का एक पेयर होता है, तो यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन्स बनाते हैं तीन लोन पेयर, और तीनों लोन पेयर अपने आप को एग्जिस्ट करते हैं इक्वेटोरियल पोजीशन पे। और जब वो इक्वेटोरियल पोजीशन पे एग्जिस्ट करते हैं तो जो बॉन्ड पेयर्स हैं वो एक्सियल पोजीशन पे ही रह जाते हैं, और एक्सियल पोजीशन पे उनकी जो शेप होती है that shape is linear shape. Bond angle यहाँ पर 180 डिग्री आएगा। इसका एक बहुत ही बहुत ही बेहतरीन एग्जांपल है, I three negative भी एक एग्जांपल है, एक्स सी एफ टू एक एग्जांपल है, पी ब्लॉक हमारे पास चैप्टर नंबर 12 है, वहाँ से हम लोग इसको बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आता है एक्स सी एफ टू के बारे में, बोर्ड्स में, सीबीएसई के, हरियाणा बोर्ड में हर बार ये क्वेश्चन लगभग हर बार आता है कि एक्स सी एफ टू में कितने लोन पेयर्स हैं, कितने बॉन्ड पेयर्स हैं और क्या उसकी शेप रहती है। तो आपने इसको शेप को बहुत अच्छे से याद रखना है। और ये जो शेप डिराइव होती है, ये जो ज्योमेट्री है वो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री की लीनियर शेप है, ठीक है, आपको ये याद रखना है। I three negative का एग्जांपल आपको याद रखना है। अगर इलेक्ट्रॉन पेयर सिक्स होते हैं तो सिक्स के केस में जो सबसे मोस्ट स्टेबल शेप होती है वो एग्जिस्ट करती है, उस शेप का नाम है स्क्वायर बाइपिरामिडल शेप, और एक्चुअल में इस शेप को हम ऑक्टाहेड्रल शेप भी का भी नाम देते हैं। तो ये बॉन्ड पेयर इसमें सिक्स है और लोन पेयर इसमें जीरो है, सिमेट्रिकल शेप है, स्क्वायर बाइपिरामिडल इसका नाम है।
अगर हमारे पास बॉन्ड पेयर पाँच हो और लोन पेयर एक हो तो इस केस में हमारे पास जो लोन पेयर है वो एग्जिस्ट करेगा एक एक्सियल पोजीशन पे और बाकी इक्वेटोरियल पोजीशन के जो स्क्वायर के हैं वो सारे के सारे जो बॉन्ड्स हैं वो एज सच रहेंगे और एक एक्सियल बॉन्ड भी एज सच रहेगा। इस शेप का जो नाम होता है उसका है स्क्वायर पिरामिडल। देखो, इससे पहले वाली शेप का नाम था स्क्वायर बाई पिरामिडल, because जो पिरामिड था वो दोनों तरफ बन रहा था, अबव the plane भी और बिलो the plane भी। बट इस केस में जो पिरामिड है वो सिर्फ एक ही केस में एक ही तरफ बन रहा है। मैंने इसको नीचे बनाया बिलो the plane, आप इसको ऊपर भी बना सकते हो, आप लोन पेयर को नीचे भी बना सकते हो, लोन पेयर को ऊपर बना सकते हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इस शेप का जो नाम है वो है square pyramidal shape. Very important example, ये भी C L F five, I F five, B R F five important hybridization के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और वैसे भी इंटरहेलोजन कंपाउंड्स होते हैं, ये पी ब्लॉक के अंदर आता है, हेलोजन फैमिली के अंदर, तो वहाँ पर भी इसको हम बहुत इंपॉर्टेंटली इसकी शेप्स को पढ़ते हैं। स्क्वायर पिरामिडल, अगर चार बॉन्ड पेयर हो और दो लोन पेयर हो, अगर चार बॉन्ड पेयर हैं दो लोन पेयर हैं, तो इस केस में जो दोनों लोन पेयर्स हैं वो एक्सियल पोजीशन पे ही एग्जिस्ट करेंगे और जो बॉन्ड पेयर्स हैं वो एग्जिस्ट करेंगे स्क्वायर पे। तो इस शेप का जो नाम होगा वो होगा स्क्वायर प्लेनर शेप। तो ये हमने वेस्पर थ्योरी की सभी शेप्स को एक बार अच्छे से रिवाइज कर लिया और रीड कर लिया। अब हम शुरू करेंगे आज का टॉपिक हमारा valence bond theory. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है valence bond theory. Very very important topic valence bond theory. जैसा कि आप लोग अब जानते ही हैं कि हमारे पास कुछ वेस्पर थ्योरी के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स थी। वेस्पर थ्योरी काफी सारे मॉलिक्यूल्स की शेप्स को तो, सिंपल मॉलिक्यूल्स की शेप को तो एक्सप्लेन कर गया था, बट फिर भी कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स थे जिनकी शेप्स को एक्सप्लेन करने में वैलेंस वेस्पर थ्योरी अनेबल था, ठीक है। तो उसके बेसिस पे हम लोगों ने valence bond theory पे आए हम लोग, और valence bond theory ने काफी सारे हमारे जो ये आउटकम्स थे, शॉर्टकम्स थे, इनको हमें हमारे इंप्रूव किया। और उसके बाद हमारे पास जो थ्योरी आई उसने काफी सारे मॉलिक्यूल्स की को एक्सप्लेन कर दिया, उनकी शेप्स को एक्सप्लेन कर दिया। Valence bond theory basically एक मॉडर्न थ्योरी में मानी जाती है, मॉडर्न थ्योरी मानी जाती है कोवलेंट बॉन्ड की। और कोवलेंट बॉन्ड की मॉडर्न थ्योरी में ये क्वांटम मैकेनिकल के प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस्ड है। अब सबसे पहली बात हम इसके बारे में थोड़ी हिस्ट्री करेंगे कि हिटलर और लंदन ने 1927 में ये थ्योरी पुट फॉरवर्ड की और इसको फर्दर डेवलप किया पॉलिंग और अदर्स ने, ठीक है। अब इसके दो कंसिडरेशंस हैं, मतलब हम इसको दो तरीके से वैलिडेशन करते हैं, दो तरीके से हम इनको पढ़ते हैं। सबसे पहला कंसिडरेशन है, क्या कंसीडर करते हैं हम, एनर्जी को कंसीडर करते हैं मॉलिक्यूल्स की, एटम्स की। तो पहला कंसीडरेशन है एनर्जी कंसीडरेशन और दूसरा कंसीडरेशन है ऑर्बिटल ओवरलैप कंसीडरेशन। तो जब हम एनर्जी कंसीडरेशन की बात करते हैं तो एनर्जी कंसीडरेशन के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, जैसे हम एक एग्जांपल ले लेते हैं हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का, because hydrogen molecule बड़ा सिंपल सा मॉलिक्यूल होता है, सबसे सिंपलेस्ट मॉलिक्यूल है हाइड्रोजन, तो इसलिए हम हाइड्रोजन का एग्जांपल ले लेते हैं।
तो हाइड्रोजन के एग्जांपल में हमने क्या पढ़ा कि सबसे पहले हम लोग कहते हैं कि हाइड्रोजन का जो मॉलिक्यूल है, हमने उसको, उसके दो दो एटम्स हैं, उन दोनों एटम्स को हमने फार अपार्ट कर दिया। फार अपार्ट मतलब बहुत दूर रखा। तो जब उनको बहुत दूर रखा तो उनके बीच में कोई अट्रैक्शन, कोई रिपल्शन कुछ भी नहीं थी, ना ही अट्रैक्शन थी ना ही रिपल्शन थी। पर जैसे ही वो एक दूसरे के क्लोज आए, when they come closer to each other, तो उनके बीच में कुछ न्यू फोर्सेस आई। और वो जो न्यू फोर्सेस थी वो कौन कौन सी न्यू फोर्सेस थी? एक थी फोर्स ऑफ रिपल्शन और दूसरी थी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। आपने हमेशा याद रखना है, अगर कोई फोर्स ऑफ रिपल्शन होती है, फोर्सेस ऑफ रिपल्शन होती है, तो रिपल्शन हमेशा एनर्जी को इंक्रीज करती है और स्टेबिलिटी को डिक्रीज करती है। रिपल्शन हमेशा एनर्जी को इंक्रीज करेगी और स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेगी, और जो अट्रैक्शन होती है वो हमेशा एनर्जी को डिक्रीज करती है और स्टेबिलिटी को इंक्रीज करती है। जैसे अगर हम हाइड्रोजन की बात करते हैं, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की बात करते हैं, तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के अंदर अगर हम ए और बी दो हाइड्रोजन के एटम्स कंसीडर करते हैं, तो ए एटम का न्यूक्लियस बी एटम के न्यूक्लियस को रिपेल करेगा। ये फोर्स ऑफ रिपल्शन है, नंबर वन। इलेक्ट्रॉन जो है ए का वो रिपेल करेगा इलेक्ट्रॉन बी को। न्यूक्लियस के ऊपर पॉजिटिव चार्ज तो पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करेगा, नेगेटिव नेगेटिव को रिपेल करेगा। तो ये दो फोर्सेस ऑफ रिपल्शन हुई। अगर हम अट्रैक्शन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन ए का अट्रैक्ट करे, अट्रैक्ट होगा न्यूक्लियस बी से, और अगर हम दूसरी बात करें इलेक्ट्रॉन बी का अट्रैक्ट होगा न्यूक्लियस ए से। अब ये दो चीजें आ गई हमारे पास, फोर्सेस ऑफ रिपल्शन भी आई और फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन भी आई। अब हम इसका जो है वो हम मोरल ऑफ द स्टोरी निकालते हैं। अब जैसे ही हम लोग इसको पढ़ते हैं कि हमारे पास दो फोर्सेस रिपल्शन की आई और दो फोर्सेस आई अट्रैक्शन की। अगर हम इसको बना के भी देखें तो यहाँ पर हमारे पास ए है, यहाँ पर हमारे पास बी है, ये ए का न्यूक्लियस है, ये बी का न्यूक्लियस है, ये इलेक्ट्रॉन है ए का और ये इलेक्ट्रॉन है हमने कंसीडर किया बी का, ये न्यूक्लियस है ए का, ये न्यूक्लियस है बी का। तो ए न्यूक्लियस न्यूक्लियस को क्या करेगा, रिपेल करेगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा, बट जो इलेक्ट्रॉन है ए बी का वो अट्रैक्ट होगा किससे, वो अट्रैक्ट होगा न्यूक्लियस से, वो इसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, और जो इलेक्ट्रॉन है ए का वो न्यूक्लियस बी की तरफ अट्रैक्ट होगा। तो हमारे पास ये दो फोर्सेस ऑफ रिपल्शन हो गई और दो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन हो गई, ठीक है। अब जब हम इसके बारे में रीड आउट करते हैं तो हमें पाया गया इन केस ऑफ हाइड्रोजन हमें मिला कि जो मैग्नीट्यूड है, जो मैग्नीट्यूड है, magnitude of attractive forces, magnitude जो है अट्रैक्टिव फोर्सेस का in case of hydrogen molecule वो बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है as compare to repulsive forces. तो हाइड्रोजन के केस में जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं वो रिपल्सिव फोर्सेस से बहुत ज्यादा है, जिससे जो ओवरऑल पोटेंशियल एनर्जी है, ओवरऑल पोटेंशियल एनर्जी है वो मॉलिक्यूल की, वो मॉलिक्यूल की ओवरऑल पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज कर जाती है। और जैसे ही मॉलिक्यूल की ओवरऑल पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करती है तो स्टेबिलिटी इंक्रीज कर जाती है, और अगर स्टेबिलिटी इंक्रीज करती है तो मॉलिक्यूल फॉर्म हो जाता है। तो मॉलिक्यूल is formed, तो मॉलिक्यूल बन जाता है, मॉलिक्यूल फॉर्म हो जाता है। तो ये हमारे पास हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को एक्सप्लेन करता है कि इस तरह से हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बनता है। तो इस तरह से हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन टेक्स प्लेस करती है। देखिए जी, जैसे ये हमारे पास एक ग्राफ है, ये पोटेंशियल एनर्जी को के डिक्रीज को हमें हमारे को एक्सप्लेन करने में बहुत हेल्प कर रहा है। ये हमारे पास देखो, जैसे सबसे पहले हम लोग इसको रीड आउट करते हैं, तो रीड आउट करने पे हमें ये पता चला कि इस ग्राफ के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या है कि इस ग्राफ के अकॉर्डिंग शुरू में जब डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन बहुत ज्यादा था, डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन दोनों के बीच में बहुत ज्यादा था, तो उनके बीच में कोई भी अट्रैक्शन और रिपल्शन नहीं थी। पर जैसे जैसे डिस्टेंस, क्योंकि ये ग्राफ जो है वो एनर्जी कंसीडरेशन, एनर्जी के और डिस्टेंस के बीच में है, और इस ग्राफ को हम राइट टू लेफ्ट की तरफ पढ़ेंगे, तो जब डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन बहुत ज्यादा था तो उनके बीच में कोई एनर्जी नहीं थी, ठीक है, एनर्जी कंसीडरेशन बिल्कुल जीरो था, ठीक है। बट जैसे जैसे उनका डिस्टेंस कम हुआ, तो जैसे जैसे उनका डिस्टेंस कम हुआ, देखो ये जीरो एनर्जी है, ये जीरो जीरो लेवल है, तो जब उनके बीच में डिस्टेंस ज्यादा था तो एनर्जी उनके बीच में जीरो थी। जैसे जैसे उनका डिस्टेंस कम हुआ, एक दूसरे के वो क्लोज आए, तो एक दूसरे के क्लोज आए तो उनका जो, उनकी जो एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी, वो धीरे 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 डिक्रीज होती गई। देखो ये धीरे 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 डिक्रीज हो रही है, ये धीरे धीरे डिक्रीज हो रही है, और एक टाइम आएगा जब वो बिल्कुल मिनिमम हो जाएगी, एक टाइम आएगा जब वो मिनिमम आए। अगर उससे, उस मिनिमम डिस्टेंस से, क्योंकि एक मॉलिक्यूल, एक एटम जो दूसरे एटम से बिल्कुल एक मिनिमम डिस्टेंस पे रह सकता है, अगर उस मिनिमम डिस्टेंस से हम फर्दर उसको क्लोज करना चाहें और फर्दर क्लोज करना चाहें, तो जो रिपल्शन है वो वहां पर टेक्स प्लेस करेगी और उस केस में जो एनर्जी है वो इंक्रीज कर जाएगी, डिक्रीज करने की बजाय, और मॉलिक्यूल जो है वो अनस्टेबल होना शुरू हो जाएगा। तो इस केस में हमारे पास एक हमेशा एक मिनिमम एनर्जी रहती है, और इसी मिनिमम एनर्जी को, ये जो मिनिमम एनर्जी है और इस मिनिमम डिस्टेंस को, यहाँ से यहाँ तक का मिनिमम डिस्टेंस हम इसको डी नॉट लिख देते हैं, इसी डी नॉट को हम लोग कंसीडर करते हैं और इसको हम लोग एक्चुअल में जो बोलते हैं वो बोलते हैं हम उसकी बॉन्ड लेंथ। बॉन्ड लेंथ हमारे पास एक मिनिमम डिस्टेंस है, जो, जो मिनिमम डिस्टेंस है जब एनर्जी जो है उस मॉलिक्यूल की, उस मॉलिक्यूल की एनर्जी जो है वो सबसे मिनिमम हो जाए, उसकी पोटेंशियल एनर्जी सबसे मिनिमम हो जाए, स्टेबिलिटी सबसे मैक्सिमम हो जाए, उससे क्लोज अगर एटम एक दूसरे के आएँगे तो रिपल्सिव फोर्सेस बढ़ेंगी, तो उस केस पे अट्रैक्टिव फोर्सेस सबसे ज्यादा हायर होती हैं। और अगर हम इस पॉइंट पर, इसी पॉइंट पर जो ये पॉइंट हमने बॉन्ड लेंथ का कहा, जैसे हाइड्रोजन के केस में इन केस ऑफ हाइड्रोजन जो बॉन्ड लेंथ है वो हमारे पास 74 पिकोमीटर होती है, 74 पिकोमीटर। और हम ये कहें कि अगर हम उस बॉन्ड को, जो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के बॉन्ड को अगर हम ब्रेक करते हैं तो उस बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए हम यहाँ पे लिखते हैं the energy required, the energy required to break one mole of bond, एक मोल बॉन्ड को अगर हमने ब्रेक करना है ऑफ सेम काइंड, जैसे हाइड्रोजन के दोनों एटम हैं तो सेम काइंड है दोनों, तो सेम काइंड एटम्स को अगर हमने वन मोल बॉन्ड को ब्रेक करना है उसको हम बोलते हैं basically bond energy, bond energy या फिर हम उसको बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी भी कहते हैं, एक ही बात है। हाइड्रोजन के केस में जब कैलकुलेट की गई तो हाइड्रोजन की जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है या बॉन्ड एनर्जी है that comes out to be 435.8 kilo joule per mole. इसको आपने नोट करना है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट थ्योरी है valence bond theory. इसका हमने फर्स्ट कंसीडरेशन किया है कि एनर्जी कंसीडरेशन, तो मैं एक बार दोबारा रिपीट कर दूं। एनर्जी कंसीडरेशन में क्या कहते हैं कि जैसे हाइड्रोजन टाइप मॉलिक्यूल है, उसके दो एटम्स काफी दूर दूर हैं, पर जैसे वो क्लोज आएंगे तो उनके बीच में फोर्सेस ऑफ रिपल्शन और फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन आएंगे। अगर रिपल्सिव फोर्सेस डोमिनेट कर जाती है तो बॉन्ड नहीं बनता, अगर अट्रैक्टिव फोर्सेस डोमिनेट कर जाती है तो बॉन्ड फॉर्मेट हो जाता है। जैसे हाइड्रोजन के केस में अट्रैक्टिव फोर्सेस डोमिनेट करती हैं रिपल्सिव फोर्सेस से। इस इस ग्राफ से हम इसको एक्सप्लेन भी करते हैं। जैसे जैसे डिस्टेंस कम होता रहता है वैसे वैसे बॉन्ड एनर्जी ना जो आ, क्या कहते हैं उसको, आ, जो एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी है, वो डिक्रीज कर रही है, पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज कर रही है up to up particular level, और पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज कर रही है तो स्टेबिलिटी इंक्रीज कर रही है और मॉलिक्यूल फॉर्म हो रहा है। तो आपने इसको अच्छे से याद करना है जी, ठीक है। अगर हम इसी केस को अगर हम थोड़ा सा और एक्सप्लेन करें और इस केस को हम लोग पढ़ें in case of helium molecule, अगर He2 molecule के केस में हम लोग पढ़ें तो मैं आपको एक बात बता दूं, हीलियम के केस में तो हीलियम का जो न्यूक्लियस है उसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन एक ए इलेक्ट्रॉन एक ये है, एक ए ये है, तो ये ए वन है और ये ए टू है, ये हमारे पास न्यूक्लियस है ए का। इसी तरह हम दूसरा हीलियम का एटम लेते हैं, ये न्यूक्लियस है बी का और इसके पास भी दो इलेक्ट्रॉन है, एक बी वन और एक बी टू। इस केस में क्या होता है, हीलियम के केस में क्या होता है, जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं, जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं और जो रिपल्सिव फोर्सेस हैं, तो जो रिपल्सिव फोर्सेस हैं वो डोमिनेट करती हैं अट्रैक्टिव फोर्सेस से। रिपल्सिव फोर्सेस यहाँ ज्यादा हैं, अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं यहाँ पर कम। जिस केस के अंदर अगर हम काउंट आउट करें तो हमारे पास टोटल फाइव रिपल्सिव फोर्सेस हैं, और अगर हम अट्रैक्टिव फोर्सेस को देखें तो फोर अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं। और अगर हम देखते हैं कि रिपल्सिव फोर्सेस ज्यादा होगी, डोमिनेट करके अट्रैक्टिव फोर्सेस से ज्यादा होगी, तो इस केस में हम लोग ये कहते हैं कि H E two molecule does not exist. ये मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करता। क्यों नहीं करता? Because इसके अंदर जो रिपल्सिव फोर्सेस हैं वो एक्चुअल में ज्यादा हो जाती हैं। अगर हम इसका एक ग्राफ भी ड्रॉ करें इस केस में, हीलियम के केस में, तो अगर शुरू में ये डिस्टेंस काफी ज्यादा था, एनर्जी जीरो थी, बट जैसे जैसे डिस्टेंस कम होता गया एनर्जी एक्चुअल में बढ़ती ही गई, कम हुई ही नहीं, एनर्जी बढ़ती ही गई। Because energy जो बढ़ती क्यों गई? Because उसके केस में हमारे पास जो ग्राफ, जो पर्टिकुलर हमारे पास जो रिपल्सिव फोर्सेस हैं वो एक्चुअल में ज्यादा है, तो इस केस में एनर्जी जो है वो बढ़ती गई। ये कर्व है एक्चुअल में से, ठीक है। तो ये हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी एक्चुअल में इंक्रीज कर रही है जैसे जैसे डिस्टेंस डिक्रीज कर रहा है। डिस्टेंस डिक्रीज कर रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज कर रही है और वो इंक्रीज ही करती जा रही है। तो इस केस के इसी वजह से हम ये कहते हैं कि H E two does not exist. Very important, आपने इसको बहुत अच्छे से याद रखना है जी। तो नेक्स्ट हम चलते हैं अपने सेकंड कॉन्सेप्ट पे जो हमारे पास valence bond theory को एक्सप्लेन करता है। Valence bond theory को एक्सप्लेन करने के लिए हम करते हैं अब ऑर्बिटल ओवरलैप कॉन्सेप्ट। इस कॉन्सेप्ट में जो एनर्जी का लोअरिंग है वो तभी टेक्स प्लेस करेगा अगर और एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप करेंगे। अगर एटॉमिक ऑर्बिटल्स आपस में ओवरलैप करेंगे तभी एनर्जी जो है वो डिक्रीज होगी, ठीक है, और तभी बॉन्ड फॉर्म होगा, तभी एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड फॉर्म होगा। जैसे हम लोग पिछले कॉन्सेप्ट में कर रहे थे, हमारे पास हम लोग अपने पिछले कॉन्सेप्ट में रीड आउट कर रहे थे कि इस केस में हमारे पास जो पर्टिकुलर चीज थी वो थी एनर्जी। हम एनर्जी को कंसीडर कर रहे थे कि अट्रैक्शन और रिपल्शन होगी, अट्रैक्शन अगर ज्यादा होगी रिपल्शन कम होगी तो बॉन्ड बनेगा। और इस, इस कॉन्सेप्ट में हम लोगों ने क्या पढ़ना है, इस कॉन्सेप्ट में है कि अगर एक एटॉमिक ऑर्बिटल दूसरे एटॉमिक ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप करे तो ओवरलैप करने से जो है वो एनर्जी जो है वो डिक्रीज करेगी और बॉन्ड की फॉर्मेशन टेक्स प्लेस होगी। जैसे एक कोवलेंट बॉन्ड होता है, कोवलेंट बॉन्ड कैसे बनता है? A covalent bond is formed by the partial overlap of two half filled atomic orbital containing electron with opposite spin. जो दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइन करेंगे उन दोनों के पास जो इलेक्ट्रॉन होना चाहिए वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए और अपोजिट स्पिन के होने चाहिए दोनों। अगर एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज रिवॉल्व कर रहा है तो दूसरा इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज होना चाहिए।
पार्शियल ओवरलैप का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रॉन क्लाउड दोनों एटम्स के कॉमन हो जाएँगे, ठीक है? जितनी ज़्यादा ग्रेटर ओवरलैपिंग होगी, उतना ही स्ट्रॉन्गर बॉन्ड फॉर्म होगा। जैसे हम यहाँ पर पढ़ते हैं, इसको हम लोग रीड आउट भी करते हैं और इसको पढ़ते भी हैं। ये हाइड्रोजन एटम है हमारे पास, हाइड्रोजन एटम है, वन एस ऑर्बिटल है इसका, ये हमने बनाया है यहाँ पर, और एक हाइड्रोजन एटम हमने और बनाया, वन एस ऑर्बिटल इसका भी बनाया हमने। ये दोनों आपस में एक दूसरे के साथ ओवरलैप किए और ओवरलैप करके इन्होंने कुछ जो एरिया था, कुछ जो हिस्सा था इलेक्ट्रॉन क्लाउड का, वो इन दोनों ने शेयर किया। तो जब इन दोनों ने दोनों ने कुछ हिस्सा ओवरलैप किया या शेयर किया, इससे हमारे पास मॉलिक्यूल फॉर्म हुआ, हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल फॉर्म हुआ, जो कि एक कोवलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन है। और हम लोगों ने यहाँ पर यही पढ़ना है कि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेटर होगी ओवरलैपिंग, उतना स्ट्रॉन्गर होगा बॉन्ड की फॉर्मेशन, उतनी स्ट्रॉन्गर बॉन्ड की फॉर्मेशन होगी। अब यहाँ पर डिपेंड करता है कि कौन सा ऑर्बिटल किस ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप कर रहा है, हमें जस्ट ये समझना है। जैसे हमने फ़र्स्ट जो हमारा केस था वो हमने हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का बनाया लास्ट पेज पे, एक बार दोबारा हम लोग उसको बना के देखते हैं। हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के अंदर जो H atom था, एक H atom था, वो दूसरे H atom के साथ ओवरलैप कर रहा था, यानी कि वन एस वन एस के साथ ओवरलैप कर रहा था, जिससे कि हमारे पास कुछ हिस्सा आपस में शेयर कर रहा था और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बन रहा था। अब हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के अंदर वन एस ऑर्बिटल जो है वो कंबाइन किया वन एस ऑर्बिटल के साथ। अब हम सेकंड पढ़ते हैं अपना मॉलिक्यूल, एक हम पढ़ते हैं एच एफ़ मॉलिक्यूल। अब एच एफ़ मॉलिक्यूल के अंदर देखिए आप लोग, सबसे पहले हाइड्रोजन फ्लोराइड मॉलिक्यूल के अंदर एक हाइड्रोजन है, एक फ्लोरीन है। हाइड्रोजन का तो हमें पता है ऑर्बिटल एक इलेक्ट्रॉन है, वन एस वन है। फ्लोरीन के केस में इलेक्ट्रॉन है नाइन, तो केस के अंदर हमारे पास इलेक्ट्रॉन है one s two, two s two, two p five, ठीक है। हम इसको फर्दर इलेबोरेट करके लिखते हैं। ये हम लिखते हैं two p x two, two p y two और टू पी जेड वन। हम लोग जेड ऑर्बिटल के अंदर वन इलेक्ट्रॉन लिखते हैं। अब हम इसको फिल आउट करते हैं, बनाते हैं हम इसको। वन एस ऑर्बिटल हम लोगों ने बनाया, तो ये वन एस ऑर्बिटल बन गया, एक इलेक्ट्रॉन है इसका, क्लॉकवाइज स्पिन का हमने दिखा दिया। अब हमने इसके फ्लोरीन के हमने तीन ऑर्बिटल्स बनाने हैं, तो आपको फ्लोरीन के तीन ऑर्बिटल बना दिए। आपने एक ऑर्बिटल ये बनाया, एक ऑर्बिटल आपने ये बनाया, दो ऑर्बिटल, और एक आपने ये बनाया, तीन एक्सिस, तीनों पे हमने ऑर्बिटल बना दिया, ठीक है। हमने इस एक्सिस को कंसीडर किया, let it be y axis, इसको कंसीडर किया जेड एक्सिस, एक्स एक्सिस, और इसको कंसीडर कर लिया हमने जेड एक्सिस। ये हमारे पास है।
अब हम लोग, जब हम लोग पढ़ रहे हैं इसको, तो आप लोगों ने एक, एक चीज का ध्यान रखना है कि हमने एक्स एक्सिस में या एक्स ऑर्बिटल के अंदर हमने कितने इलेक्ट्रॉन फिल किए, तो दो इलेक्ट्रॉन हमारे पास ऑलरेडी हैं। वाई के अंदर हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी हैं, पर जेड के अंदर हमारे पास एक ही इलेक्ट्रॉन है अनपेयर्ड। तो ये हमारे पास था वन एस ऑर्बिटल और ये हमारे पास है two P, two P orbital. हम इसको टू पी अभी लिखते हैं, वैसे टू पी जेड हमने कंसीडर किया तो टू पी ऑर्बिटल। अब आपस में क्या होगा, किस किस की ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग होगी। अब ऑर्बिटल कौन कौन सी की ओवरलैपिंग होगी, वन एस और टू पी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग होगी, और इससे एक ओवरलैपिंग से हमारे पास जो मॉलिक्यूल बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। ये हमारे पास यहाँ पर ये ओवरलैपिंग होगी पार्शियल, और बाकी जो ऑर्बिटल्स थे वो एज सच ही रहेंगे, वो हमारे पास एज सच ही रहेंगे। जैसे ये ऑर्बिटल हो गया और ये ऑर्बिटल हो गया, इनके अंदर दो दो इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी थे, और ये अब हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन तो हाइड्रोजन ने दिया और एक इलेक्ट्रॉन टू पी ऑर्बिटल का है, तो ये जो मॉलिक्यूल बन गया, ये मॉलिक्यूल बन गया एच एफ का मॉलिक्यूल, ये एच एफ के मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन हुई, ठीक है। इसी तरह से हम लोग नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है सी पार्ट। अब हम चलते हैं एक और मॉलिक्यूल फ्लोरीन मॉलिक्यूल पे। फ्लोरीन का मॉलिक्यूल है, fluorine is F two molecule. अब एफ टू के लिए हम लोग फिर दोबारा फ्लोरीन के ऑर्बिटल कंसीडर करेंगे। तीन ऑर्बिटल है इसके, two P X, two P Y और टू पी जेड। आपको तीनों ऑर्बिटल इकट्ठे आप इसको कंसीडर कर लो। सेम दूसरा एफ मॉलिक्यूल के कंसीडर कर लो, two P X, two P Y और टू पी जेड। अब आपने क्या करना है, आपने बेसिकली इसके इलेक्ट्रॉन्स फिल अप करने हैं। जैसे इसका हमने एक इलेक्ट्रॉन फिल कर दिया, इसके भी एक, इसके पास हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी हैं, इसके पास भी दो इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी हैं, इसके पास भी दो इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी हैं, इसके पास भी दो इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी हैं। ये हमने टू पी जेड कंसीडर कर लिया, ये भी हमने टू पी जेड कंसीडर कर लिया, ये two P X two P Y हमारे पास ऑलरेडी है। ये दोनों आपस में कंबाइन करेंगे। अब जो कंबाइन करेगा वो two P Z two P Z के साथ कंबाइन करेगा, ठीक है। Two P Z two P Z के साथ कंबाइन करेगा, और जब two P Z two P Z के साथ कंबाइन करेगा तो वो हमारे पास ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग होगी, ऐसे बिल्कुल ऐसे एग्जैक्टली ऐसे, और ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ये आपस में ओवरलैप होगी, और जो बाकी इलेक्ट्रॉन जो ऑर्बिटल रह गए वो हमारे पास एज सच आप उसको बना सकते हो। ये हमने टू पी बना दिया, टू पी एक्स बना दिया, ये हमने टू पी वाई बना दिया। सिमिलरली हम लोग यहाँ पर बना सकते हैं टू पी एक्स, और यहाँ पर भी हम इसको ऐसे बना सकते हैं टू पी वाई। इन दोनों के बीच में दो दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर भी ऑलरेडी दो दो इलेक्ट्रॉन है, और ये जो ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग हुई ये बनी एफ के टू पी जेड और एफ के टू पी जेड के बीच में, तो ये एफ एफ मॉलिक्यूल बन गया, यानी कि एफ टू की एफ टू मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन हुई।
जितनी ज्यादा ऑर्बिटल के बीच में ओवरलैपिंग होगी उतना ही ज्यादा मॉलिक्यूल स्ट्रॉन्गर होगा, ठीक है। जितनी ज्यादा ओवरलैपिंग होगी उतना ही ज्यादा मॉलिक्यूल स्ट्रॉन्गर होगा। अगर हम तीनों के बॉन्ड के जो तीनों बॉन्ड्स हैं हमारे पास हम लोगों ने पढ़े हैं, एक बॉन्ड हमने पढ़ा H2 molecule, एक हमने पढ़ा एच एफ मॉलिक्यूल और एक पढ़ा F2 molecule. अगर हम तीनों के बारे में देखें तो तीनों के केस में यहाँ पर एस और एस ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप कर रहे थे, यहाँ एस और पी ऑर्बिटल ओवरलैप कर रहे थे, यहाँ पर पी और पी ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप कर रहे थे। तो इस केस में जो बॉन्ड एनर्जी होती है एफ और एफ केस में वो होती है 126 किलो जूल पर मोल। हाइड्रोजन हाइड्रोजन के केस में होती है 436 किलो जूल और हाइड्रोजन और फ्लोर, फ्लोरीन के केस में होती है 566 किलो जूल पर मोल। तो अगर हम तीनों का extent of energy, extent of strength की बात करें, एक्सटेंट ऑफ ओवरलैप की बात करें, तो एच एफ की जो ओवरलैपिंग है वो सबसे ज्यादा है एज कंपेयर टू H2 की और एज कंपेयर टू F2 की। जो एस और पी की ओवरलैपिंग है वो सबसे ज्यादा होगी as compare to S S की, as compare to P P की। तो ये हमारे पास ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग का कॉन्सेप्ट है। तो ऑर्बिटल की जितनी ज्यादा, जितना एस और पी आपस में कंबाइन करेगा उतना ही ज्यादा ओवरलैपिंग होगी और उतना ही ज्यादा बॉन्ड की फॉर्मेशन होगी। जितनी ग्रेटर ओवरलैपिंग होगी उतना ही स्ट्रॉन्गर बॉन्ड की फॉर्मेशन होगी। अब हम लोग यहाँ पर, अ, valence bond theory से, जैसे हम लोगों ने ये बॉन्ड की डिसोसिएशन, बॉन्ड एनर्जी भी हमने डिफाइन कर दी और हमने ओवरलैपिंग से ये भी बता दिया कि किसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। इसी तरह से हमारे पास हम ये भी बता सकते हैं इसके, इस केस में valence bond theory के केस में कि H2 molecule तो फॉर्म फॉर्मेशन टेक्स प्लेस करेगी, बट H3, H4 molecule की फॉर्मेशन टेक्स प्लेस नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि जो वन एस ऑर्बिटल होता है उसके अंदर सिर्फ वन ही इलेक्ट्रॉन रहता है और वन ही हाफ फील्ड एटॉमिक ऑर्बिटल होता है, जो कि दूसरे एटॉमिक ऑर्बिटल हाइड्रोजन के one half filled atomic orbital के साथ ही कंबाइन कर सकता है। तो थ्री के केस में जब हमारे पास अवेलेबल ही नहीं है, अ, जो हाफ फील्ड ऑर्बिटल्स हैं वो हमारे पास अवेलेबल ही नहीं है, तो हमारे पास बॉन्ड की फॉर्मेशन भी टेक्स प्लेस नहीं होगी। और यहाँ से हम लोग एक इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट जो बात है वो भी हम यहाँ से ड्राइव कर सकते हैं कि H E two molecule does not exist. Why? Because H E के केस में हमारे पास जो ऑर्बिटल है उसके पास फुली फील्ड कॉन्फ़िगरेशन है वन एस टू, तो उसके पास कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन टेक्स प्लेस ना हो, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो ओवरलैप भी नहीं कर सकता। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो हाफ फील्ड एटॉमिक ऑर्बिटल भी नहीं है। और valence bond theory की जो प्राइम कंडीशन है वो है हाफ फील्ड ऑर्बिटल। अगर हाफ फील्ड ऑर्बिटल प्रेजेंट है, हाफ फील्ड ऑर्बिटल प्रेजेंट है, तब तो वो जो है कंबाइन कर सकता है दूसरे के साथ। अगर हाफ फील्ड ऑर्बिटल प्रेजेंट नहीं है तब वो कंबाइन बिल्कुल भी नहीं कर सकता। तो ये आपने बड़े इंपॉर्टेंटली इसको याद रखना है, very very important, very very important concept, ठीक है। इसको आपने बहुत इंपॉर्टेंटली अच्छे से इसको याद रखना है जी, ठीक है जी।
जैसा कि हम लोगों ने बात की ओवरलैपिंग की, तो अब हम, हम कुछ ओवरलैपिंग्स को देखते हैं। जैसे हमारे पास ये है पीजेड की पीजेड के साथ ओवरलैपिंग है, तो ये हमारे पास पॉजिटिव ओवरलैप है क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ ओवरलैप कर रहा है। यहाँ पर भी पॉजिटिव नेगेटिव के साथ ओवरलैप कर तो पीजेड पीजेड की ये नेगेटिव ओवरलैपिंग है। ये जो ओवरलैपिंग है इनको हम कंसीडर करते हैं, जो ये हमारे पास अबव लिख रखी है सारी, जैसे पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैप है पीजेड पीजेड की, पीजेड एस की ओवरलैपिंग, पीएक्स पीएक्स की ओवरलैपिंग, पीवाई पीवाई की ओवरलैपिंग, इन सभी ओवरलैपिंग को हम कंसीडर किया जाता है। बट कुछ ओवरलैपिंग ऐसी होती हैं जिनको कंसीडर नहीं किया जाता, जैसे पीएक्स ओवरलैपिंग, जो पीएक्स ऑर्बिटल है वो एस ऑर्बिटल के साथ कभी भी ओवरलैप नहीं करता, पीएक्स जो है वो पीवाई के साथ कभी भी ओवरलैपिंग नहीं करता। तो ऐसे ओवरलैपिंग को हम लोग क्या बोलते हैं, जीरो ओवरलैपिंग बोलते हैं। तो आपने हमेशा ये याद रखना है, ओवरलैपिंग की जो डायरेक्शंस हैं आपने उनको ध्यान रखना है। जितनी भी ये पॉजिटिव और नेगेटिव ओवरलैपिंग्स हैं ये हम लोग कंसीडर करते हैं, पर जीरो ओवरलैपिंग कभी भी कंसीडर नहीं होती, तो इसको आपने याद रखना है। अब हम जो ओवरलैपिंग है, ओवरलैपिंग के बेस पे हमारे पास जो कोवलेंट बॉन्ड है वो दो तरह के होते हैं। तो covalent bond can be defined as और classified into two types based on types of overlapping. एक होते हैं सिग्मा बॉन्ड और एक होते हैं पाई बॉन्ड। अब सिग्मा बॉन्ड कौन से होते हैं? जो सिग्मा बॉन्ड होते हैं वो हमारे पास वो कोवलेंट बॉन्ड होते हैं जिन कोवलेंट बॉन्ड में एंड ऑन एंड ओवरलैपिंग होती है। एंड ऑन एंड ओवरलैपिंग का मतलब एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग जो है वो पूरी अच्छे से हो, मतलब एक एंड दूसरे एंड के साथ पूरा ओवरलैप करे। जैसे एस ऑर्बिटल एस ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप करता है तो एंड ऑन एंड ओवरलैपिंग है। एस ऑर्बिटल पीजेड के साथ ओवरलैप करता है तो एंड ऑन एंड ओवरलैपिंग है। पी ऑर्बिटल पी ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप करता है तो एंड ऑन एंड ओवरलैपिंग है। तो ये सभी ओवरलैपिंग्स एंड ऑन एंड है, और एंड ऑन एंड ओवरलैपिंग से कौन सा बॉन्ड बनता है? सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है। और सिग्मा बॉन्ड एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, sigma bond is a strong bond. और दूसरी बात हम पढ़ेंगे, वो दूसरी बात हम पढ़ेंगे पाई बॉन्ड की। ये पाई बॉन्ड की जो फॉर्मेशन होती है वो तब होती है जब ओवर ऑर्बिटल जो है ओवरलैप करते हैं in such a way their axis remains parallel to each other and perpendicular to the internuclear axis. जैसे हमारे पास ये पी एक्स ऑर्बिटल है, ये पी वाई ऑर्बिटल या पी वाई ऑर्बिटल है दोनों, तो अगर हम इन दोनों को ओवरलैप करें तो ये जो ओवरलैप होगी, ये जो ओवरलैपिंग होगी, ये overlapping end on end overlapping नहीं होगी। इस ओवरलैपिंग को हम बोलेंगे लेटरल ओवरलैपिंग, ठीक है। इस ओवरलैपिंग को हम लेटरल ओवरलैपिंग बोलेंगे या फिर हम इसको साइडवेज ओवरलैपिंग भी बोल सकते हैं। लेटरल ओवरलैपिंग और साइडवेज ओवरलैपिंग, ठीक है। लेटरल और साइडवेज ओवरलैपिंग है, और लेटरल और साइडवेज ओवरलैपिंग जो भी होती है तो जो बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है वो वीक बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है। तो आपने यहाँ पर याद रखना है जो सिग्मा बॉन्ड है वो हमेशा एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बन-, बनाता है और जो पाई बॉन्ड है वो एक वीक बॉन्ड बनाता है। पाई बॉन्ड डबल बॉन्ड के अंदर और ट्रिपल बॉन्ड के अंदर कंसीडर होता है, ठीक है। तो आज का हमारा ये valence bond theory के ऊपर ये पूरा कंप्लीट लेक्चर था। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे जिसमें हम लोग हाइब्रिडाइजेशन को कंसीडर करेंगे और हाइब्रिडाइजेशन का टॉपिक पढ़ेंगे।
Thank you very much, thank you बच्चों, I hope सबने बहुत ध्यान से सुना होगा।